बेटा यालू पंचियों के बारे में समझानते हो जी मेडम जी अच्छाई बता कौन सा पंचि उड़ी नहीं सकता मेडम जी इसका उत्तरना मरा हुआ पंचि जो कभी उड़ी नहीं सकता बिटिया आज फिर तुम्हें लड़के वारे देखने आ रहे हैं इस बार कुछ गड़बल मत करना और अगर तुम्हारे होने वाली साथ तुमसे पूछे की ससुरान में क्या क्या करोगी तो उनसे बताना की घर का सारा काम करूंगी जाडू लगांगी चूला फूकूंगी औ सुमा आपके लिए बड़े गले का बिलाउज काट कर फिर सिलूंगी बड़ी सुन्दर बीटिया है आपकी और बता बीटिया साथी के बास ससुरान में क्या क्या करोगी बाजी में घर में जाड़ फूक करूंगी और समय मिला तो पती देव को उध्याड़ कर फिर बिनूं और आपके लाकाट कर फिर सिलूंगी बिटिया क्या है ममी और तुम्हारे होने वाली साथ तुमसे पूछे की ससुरान में क्या क्या करोगी तो उनसे बताना की घर का सारा काम करूंगी जाड़ू लगांगी चूला फूकूंगी और अगर समय मिलेगा तो पती देव के तेल में पकोड़े तलूंगी शासुमा आपके लिए बड़े गले का बिलाउज काटकर फिर सिलूंगी तो बड़ी सुंदर भी तीया है आपकी और बता बिटिया साथी के बाद सासुरान में क्या क्या करोगी तो अब समय मिला तो पती देव को उध्याड़ कर फिर भी सर जी नमस्ते नमस्ते चिंटु बेटा नमस्ते चिंटु बेटा ये क्या करके आए हो क्या हुआ सर ये काला जूता और दूसरा सफेद जाओ घर जाके चेंज करके आओ सर कोई फाइदा नहीं वहां भी दो ही है एक काला और दूसरा सफेद ओहो मजा जाएगी कल अरे बेटा इतना क्यों खुश हो रहे हो कल हम माला माल होने वाले हैं वो कैसे कल हमारे गडित वाले टीचर पैसों को रुपा में बदलना सिखाएंगे